जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गई हैं और आज की जो हमारी वीडियो है, इसमें आप बताइए, जैसे कि बहुत सारे भक्तों के साथ ये सवाल रहता है, बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि हमारा जो है बुद्धि काम नहीं करती है, हमारे दिमाग में हम कोई भी डिसीज़न नहीं ले पाते हैं या कुछ अच्छा बुरा हमें पता ही नहीं लगता है और जो अच्छा होता है उसमें हम गलत डिसीज़न ले लेते हैं, गलत पे अच्छा डिसीज़न ले लेते हैं या फिर हम भ्रमित रहती है हमारी बुद्धि। तो उसके लिए कुछ ऐसा बताइए जिससे जो है हमारा दिमाग भी काम करे, बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सभी के लिए जो है ये उपयोग, कुछ ऐसा उपाय बता दीजिए जो सभी के लिए हितकारी हो। तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। अगर आपकी बुद्धि बंधी हुई है तो एक बात गांठ बांध लीजिए। आज आपकी बुद्धि को खोलने का एक महा चमत्कारी उपाय आपको आज बताऊंगा। श्री बालाजी महाराज की कृपा से, जो कि भक्त शिरोमणि भी हैं और वीर शिरोमणि भी हैं, उनकी कृपा से अगर बुद्धि पे कुछ भी वजन डला हुआ है, देखिए बुद्धि बंधने का एक कारण ये भी है कि अगर आपके ऊपर कुछ करा हुआ है आपकी बुद्धि को भ्रमित करने के लिए, ताकि आपकी बुद्धि जो है सही तरीके से चेतना में ना रहे, समझ गए, आपकी बुद्धि काम ना करे, आप समझ ही ना पाओ, किसी की बात भी ना समझ पाओ। कई बार ऐसे होता है कि बुद्धि बन जाती है, ना बंदा व्यापार करने को रहता है, ना कोई काम करने को रहता है, ना कोई धंधा करने को रहता है। और जब भी स्कूलों में भी कई बार ऐसा होता है कि बच्चे जब से जाते हैं तो पता नहीं क्या हो जाता है कि पहले हमारा बच्चा बहुत अच्छे तरीके से पढ़ता था, होशियार था, इंटेलिजेंट था, लेकिन अचानक पता नहीं क्या हो गया, उसकी बुद्धि विकास ही नहीं कर रही है। और बुद्धि में पता नहीं कई बार ऐसा रहता है कि जैसे कुछ बंद बुदला बुदला सा रहता है, बंदा बंदा सा रहता है, वजन रहता है माइंड के ऊपर। ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने बहुत काफ़ी लाखों टन वजन शरीर के मानो सिर के ऊपर रख दिया हमारे, और सिर में दर्द दर्द हो जाता है उस कारण से। तो इनके पीछे जो है कई बार करा कराई का भी असर होता है। कोई चीज़ें आपके साथ करी हुई होती हैं, कुछ चीज़ें लगी हुई होती हैं, कुछ चीज़ें किसी ने भेजी हुई होती हैं। आज मैं आपको जो मैं आपको उपाय बताऊंगा बालाजी महाराज की कृपा से, वो जो उपाय है बहुत अच्छा है, स्टिक है। इसको आपने डेली डेली एक ये कार्य जरूर करना है अपने जीवन में। इस बात को गांठ मार लेना अपने जीवन के अंदर कि मैंने अपने जीवन काल के अंदर कभी ये कार्य जो है नहीं छोड़ना है।
करना क्या है, कोई ज्यादा बड़ा कार्य नहीं है। एक हनुमान चालीसा। अब आप कहोगे कि हनुमान चालीसा तो हम रोज पढ़ते हैं, पढ़ते हो, रोज पढ़ते हो, डेली पढ़ो, जो जरूरी है पढ़ना भी, क्योंकि जो सतबार पाठ कर कोई छूटी बंदी महासुख होई। डेली पढ़ना ही चाहिए, लेकिन पढ़ना क्या, किस कारण से है, किस तरीके से करना है, वो मैं आपको बताऊंगा। हनुमान चालीसा आप पढ़ रहे हो, अब पढ़ने में आपने एक दीप दान देना है, बस। अब दीप दान देना है, दीपक दीपक तो आप रोज प्रज्वलित कर रहे हो, डेली जला रहे हो, बस दीप दान देना है। दान किस प्रकार से देना है मैं आपको आज बताता हूं। आपने हनुमान जी महाराज के श्री चरणों में दीपक रख दिया, उसमें आपने थोड़ा सा सिंदूर ऐसा उस दीप में आपने डाल दिया और थोड़ा सा हनुमान जी के चरणों में लगा दिया। जो चरणों में लगाओगे वो इस सूर्य उंगली से आपने अपने मस्तक पर भी धारण करना है। अब कहना क्या है, किस मंत्रों के साथ करना है, ये मैं आपको आज बताता हूं। आप हनुमान चालीसा पढ़ते हो, हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद आपने क्या बोलना है, ये बोलना है, ए हनुमान बारह वर्ष का वीर जवान, मेरी मुश्किल करो आसान, जय बजरंगी जय हनुमान। सिर्फ ये बोलना है। इसमें बहुत सारी है, इसमें पान के बेड़े वाला भी होता है, लेकिन मैं वो नहीं बता रहा। ए हनुमान बारह वर्ष का वीर जवान, मेरी मुश्किल करो आसान, जय बजरंगी जय हनुमान। बस ये करके आपने उस सिंदूर को अपने मस्तक पर लगा लेना है। और मस्तक पर लगाने के बाद आप कहीं भी जाइए, अपने माइंड का आप खुद अपने आप को एक रिलैक्स महसूस करोगे। जो दीप लगाना है वो भी एक कार्य से लगाना है, सात बार अपने ऊपर से वार के, सात बार अपने ऊपर से वार के लगाना है, ये मत भूलना। बस ये दो कार्य करने हैं आपने, और उसके बाद वो जो तिलक लगाना है वो मस्तक पे लगाना है। जैसे ही दीप को आप प्रज्वलित कर दोगे, आपकी बंधी हुई बुद्धि, आपकी जो बुद्धि में किसी भी प्रकार का प्रेशर है, किसी भी प्रकार की आपकी बुद्धि को अगर पकड़ा हुआ है, तुरंत आपकी बुद्धि हल्की होने लग जाएगी। तुरंत आपके माइंड के ऊपर जो स्ट्रेस होगा वो दूर होने लग जाएगा, उससे आप रहित होने लग जाओगे। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा आपके ऊपर सदैव कृपा करें। जय माता की।